दोस्तों भगवान सीव के निवास असल माने जाने वाले कैलास परवत पर एक ऐसी घटना घटित होती है जिसे सुनने के बाद आपको ये विश्वास हो जाएगा कि कैलास परवत पर भगवान सीव के निवास सच में होता है क्योंकि दोस्तों कैलास परवत के आसपास जाने वाले बहुत से लोगों का मनना है कि जब कैलास परवत के आज पास से कोई गुजरता है तो वहाँ पर डमरू की द्वनी और ओम का वाके सुनाई देता है और आप सभी ये बात भली बात ही जानते होंगे कि डमरू का संबंध भी हमारे भुले भंडारी सीज से ही है और ओम तर से साफ हो रही है कि कैलास परोद पर भगवान सीव का निवास होता है लेकिन दोस्तों आज तक कोई कैलास परोद पर चड़ी नहीं पाया जो इस बात को जूट साबित कर सके